जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Aditya Yadav, स्वागत है आप सभी का upsc margdarshak में। नाउ रिसेंटली एक काफ़ी ज़्यादा बड़ी डील देखने को मिली है भारत और ईरान के बीच में। तो ये डील कौन सी है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो आप जानते ही हैं कि ईरान के अंदर जो है एक चाबहार नाम का पोर्ट है, इसको लेकर के ये दोनों देशों के बीच में डील हुई है। और कहीं ना कहीं अभी तक जो भारत इसका संचालन कर रहा था वो ईयरली वाइज जो है कहीं ना कहीं रिन्यूअल देखने को मिलता था, लेकिन अब जो डायरेक्टली डील देखने को मिली है वो 10 साल के लिए डील देखने को मिली है। तो धीरे धीरे जो भारत का संचालन होना था कहीं ना कहीं वो अब देखने को मिला है। और इसी पूरे डील को देखते हुए जो है America की तरफ से जो है भारत को धमकियाँ आना स्टार्ट हो गई हैं। तो इसके पीछे की पूरी वजह क्या है तो इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Iran India sign 10 year agreement for Indian operation at Chabahar port. तो जो हमने आपको बताया कि जो खबर है वो Chabahar port को लेकर के है, जिसमें ईरान के अंदर जो Chabahar port है उसको भारत की कंपनी के द्वारा इसका संचालन किया जाना है, जो कि अब 10 साल के लिए इसका पूरा एग्रीमेंट दोनों देशों की जो अगर बात करें भारत की कंपनी के साथ इसका एग्रीमेंट हो चुका है। वहीं अगर देखा जाए यहाँ पे तो दूसरी जो खबर निकल के आई है, जो इस एग्रीमेंट को देखते हुए भारत और ईरान के बीच में इस डील को देखते हुए यूएस के तरफ से जो है भारत को लेकर के काफ़ी ज़्यादा धमकियाँ आना स्टार्ट हो गई हैं। यानी यूएसए की तरफ से जो भारत को धमकियाँ आना स्टार्ट हो गई कि आपने ये जो डील की है ये गलत है, क्योंकि ईरान के ऊपर बहुत सारे जो सैंक्शंस हैं, क्योंकि ईरान आप जानते ही हैं ईरान और इजराइल को लेकर इस समय काफ़ी ज़्यादा टेंशन पूरे जो मिडल ईस्ट में बने हुए थे और कहीं ना कहीं एक दूसरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काउंटर भी किए गए हैं, हमले भी किए गए। तो ये पूरा जो मामला था इसकी वजह से यूएसए को यूएसए ने जो है ईरान के ऊपर काफ़ी ज़्यादा सैंक्शन लगा दिए थे कि आप जो है ईरान से कोई भी कंट्री तेल नहीं खरीद सकती। तो ये सारे सैंक्शन जो हैं ईरान के ऊपर लगे थे। तो लेकिन इस बीच में भारत ने कहा कि हमको किसी भी कंट्री से कोई मतलब नहीं है, हमको सिर्फ अपना देखना है। तो इसमें क्या हुआ कि जो Chabahar port को लेकर के अगर बात की जाए तो भारत ने इस पूरे डील को कहीं ना कहीं 10 सालों के लिए पूरा एग्रीमेंट ले लिया Chabahar port के संचालन को लेकर के। तो आगे वहीं देखा जाए तो ये जो आप न्यूज़ के बारे में बात करें तो लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट जो हुआ है दोनों कंट्रियों के बीच में, तो ये जो कंपनियां हैं इसमें देख सकते हैं कि Indian port global LTD IPGL और वहीं अगर देखा जाए जो ईरान की कंपनी है यहाँ पे आप देख सकते हैं पोर्ट मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन यानी पीएमओ, इन दोनों कंपनियों के बीच में जो अभी तक देखा जाता था शहीद बहेश्ती टर्मिनल को संचालन किया जाता था, यानी यहाँ पे तो ये जो टर्मिनल था इन दोनों के बीच में ये पूरा संचालन होता था। लेकिन अब बात करें तो आफ्टर एट ईयर यानी एट ईयर आफ्टर बात करें तो इसमें जो होता था कि framework corporation of Chabahar port Iran India Iran on Monday sign of ten year contract operation, यानी कि 10 साल के लिए जो इंडिया का ऑपरेशन यहाँ पे होना था, यानी कि जो चल संचालन है वो भारत के द्वारा किया जाना है, यानी 10 साल का एग्रीमेंट पूरा भारत के द्वारा किया जा चुका है। लेकिन देखा जाए यहाँ पे लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट जो साइन हुआ है Indian port of global LTD के और पोस्ट मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन पीएमओ के बीच में, जो ईरान की जो कंपनी है। वहीं अगर बात की जाए तो ये जो ऑपरेशन हुआ शहीद बहेश्ती टर्मिनल को लेकर के, तो यहाँ पे अभी तक क्या होता था कि देखा जाए तो आईजीपीएल के तरफ से इसको पूरा जो है यहाँ पे बताया गया कि हम 120 मिलियन यूएस डॉलर का इन्वेस्टमेंट करेंगे। यहाँ पर जो भी सारी चीज़ें दिक्कतें हैं इस पोर्ट को लेकर के यहाँ पे हम इसको पूरा इन यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करेंगे। वहीं अगर बात की जाए तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए 250 बिलियन डॉलर का लोन देने का भी काम जो है भारत के कंपनी के द्वारा बताया गया है। वहीं अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि mutual identified project aim of improving Chabahar related infrastructure official said, यानी 100 जो 120 मिलियन डॉलर का जो डील है, ये जो पूरी बात करें तो ये जो भारत की कंपनी से इस chabahar port के लिए किया गया है। लेकिन अगर 250 जो बिलियन डॉलर है ये जो दिया गया पैसा, ये लोन पर दिया गया है कि आप जो है यहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करिए, हम आपको इतना पैसा देते हैं। वहीं अगर बात करें तो the agreement of sign of presence of port shipping and water minister of Sarbananda Sonowal, यानी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पोर्ट के जो shipping and water minister, waterway minister हैं सर्बानंदा सोनोवाल। और वहां अगर बात की जाए मेहर, मेहरडैड ऑफ बजरपास, आप यहाँ देख सकते हैं Bazarpash minister of road urban development of Iran, इन दोनों लोगों के मौजूदगी में ये पूरा डील हुई है। तो आप देख सकते हैं कि आखिर इस डील के मतलब क्या है भारत को लेकर के, क्योंकि ईरान के अंदर इस पोर्ट को भारत को संचालन करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, इसके पीछे का रीजन क्या है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारी मुंबई है, मुंबई के पोर्ट है जब chabahar port यहाँ पे आप ईरान के अंदर देख सकते हैं। और पाकिस्तान का जो ग्वादर है, ग्वादर पोर्ट है, यहाँ पर आप समझ पा रहे होंगे कि चाइना ने अपना जो है इसके ऊपर पूरा देखा जाए तो इसकी पूरी डील हो चुकी है पाकिस्तान को लेकर के। ग्वादर पोर्ट जो है वो कहीं ना कहीं चाइना जो है इसका पूरा मैनेजमेंट देख रहा है। तो अगर देखा जाए यहाँ पे तो हमको क्या करना है कि हमें जो है दूसरे देशों से जो इंपोर्ट होते हैं या एक्सपोर्ट होते हैं, कहीं ना कहीं आप देख सकते हैं कि मुंबई से अगर हम chabahar port तक पहुंच जाते हैं तो ईरान से हमको ऑयल खरीदने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी। और वहीं अगर बात करें जैसे कि अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान को लेकर अगर बात की जाए तो बहुत सारी जो डीलें होती हैं अफगानिस्तान और भारत के बीच में, वो भी यहाँ से एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की जा सकती हैं। तो दूसरी अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप समझ पा रहे होंगे कि इस समय जो इसराइल और ईरान के बीच में, दोनों देशों के बीच में काफ़ी ज़्यादा जो युद्ध का माहौल था और कहीं ना कहीं एक दूसरे के ऊपर काफ़ी ज़्यादा काउंटर भी किए गए हैं, एक दूसरे के ऊपर बॉम्ब भी फेंके गए हैं। तो यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा युद्ध देखने को मिला। इसके बाद अगर बात की जाए तो यूएसए की तरफ से काफ़ी ज़्यादा सैंक्शन जो है ईरान के ऊपर लगाए गए हैं, जिसके ऊपर अगर बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ईरान के ऊपर जो है कि कोई यहाँ से कोई तेल नहीं खरीद सकता, कोई भी कंट्री। लेकिन अभी हमने आपको बताया कि America के द्वारा इंडिया को जो है धमकी स्टार्ट हो गई है कि आप जो है ईरान के साथ तेल क्यों, वो ईरान के साथ डील क्यों किए chabahar port को लेकर के। तो ये सारे जो मामले देखने को मिले हैं। अगर वहीं अगर बात करेंगे अभी आगे चल के इस वीडियो में कि इसके पीछे का क्या रीजन है और क्या ये जो सैंक्शन की बात करते हैं, क्या America हमारे ऊपर सैंक्शन लगा देगा, इसको लेकर के आगे हम इस वीडियो में बात करेंगे। लेकिन वहीं अगर बात करें इंपॉर्टेंस की, जो चाबहार जो पोर्ट है वो कहीं ना कहीं हमारे भारत देश के लिए आगे भी देख सकते हैं कि इसकी जो पकड़ है वो कहीं ना कहीं हमको रसिया तक ले जा सकती है, क्योंकि अभी तक हमारा जो रास्ता होता था ऐसे ऐसे होकर के हम रसिया के बीच में पहुंच पाते थे।
यानी रसिया से ऑयल खरीदना होता था तो हम यहाँ से यहाँ से ऐसे लेकर के आते थे, लेकिन अगर ये Chabahar port अगर इस पर हमारा संचालन हो जाता तो कहीं ना कहीं हम ईरान से डायरेक्टली रसिया तक पहुँच सकते हैं। तो इसमें काफ़ी ज़्यादा खर्चा जो होगा वो हमारा कम हो जाएगा और कहीं ना कहीं जो ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा आता है तेल को लेकर के वो बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो अभी हम सेक्शन सैंक्शन की बात कर रहे थे, क्या यूएस के द्वारा भारत के ऊपर सैंक्शन लगा दिया जाएगा, तो इसके बारे में हम आपको बता देते हैं, एग्जाम्पल से समझ लेते हैं कि अभी हाल ही में क्या हुआ था कि इंडिया जो है रसिया के साथ तेल जो है इंपोर्ट करने लगा। इसके बाद जो है उनको अगर बात की जाए तो यहाँ पे जैसा देख सकते हैं कि 28.2 बिलियन का जो फायदा हुआ था 22 से लेकर के 23 के ईयर में, तो वहीं अगर दो, दूसरी बात करें 2023 से लेकर के 2024 के बीच में 25.1 परसेंट का जो फायदा हुआ है, यानी भारत ने इतने पैसे सेव किए हैं, यानी कि किससे पैसा, किससे तेल खरीद करके, तो रसिया से खरीद करके। वहीं अगर बात की जाए तो इसके द्वारा भी, क्योंकि रसिया के ऊपर भी यूएसए के काफ़ी ज़्यादा सैंक्शन लगाए गए हैं कि यहाँ से कोई तेल नहीं खरीद सकता, तो इसके बावजूद भी भारत ने रसिया से तेल खरीदा। और इसके पहले यूएस ने भारत को वार्न भी किया था, यानी इंडिया को वार्न भी किया था कि देख सकते हैं इस आर्टिकल में कि US warn India against increasing oil import from Russia says great risk, यानी यूएस के द्वारा ये सारे जो हैं कहा गया, भारत को वार्न किया गया कि अगर आप रसिया से तेल खरीदते हैं तो कहीं ना कहीं आपको खामियाजा इसका भुगतना पड़ेगा। लेकिन फिर देखते हैं इसके बाद ये खबर जो थी आप यहाँ देख सकते हैं, ये खबर 2022 की है, इकतीस मार्च 2022, जब रसिया के साथ जो है बहुत सारी डीलें जो हैं तेल को लेकर के भारत में होने लगी। वहीं अगर देखा जाए याद आती है कि नाइन फरवरी दो हज़ार ट्वेंटी थ्री की यहाँ पे आप देख सकते हैं US make U turn on the India purchase oil of from Russia. तो ये जो सारी बातें कही गई थी, जो रसिया के द्वारा, रसिया से जो है इंडिया का जो इंपोर्ट होता था ऑयल, उसको लेकर के जो है यूएस के द्वारा जो बातें कही गई उसको लेकर के यूटर्न कर लिया गया। वहीं अगर अब की बात करें तो ये जो देख सकते हैं खबर कि यूएस एम्बेसडर एरिक, पूरी जो भारत जो है रसिया से तेल खरीद रहा है, तो कहीं ना कहीं इसकी जो देखा जाए तो ये कहीं ना कहीं हमारी ही then है, हमने ही भारत को कहा कि आप रसिया से तेल खरीद सकते हैं। तो देख सकते हैं कि क्या मतलब समय आने पर कैसे यूटर्न ले सकते हैं अमेरिका वाले, ये आप समझ पा रहे होंगे कि इनके तरफ से एरिक जो हैं, उनके तरफ से जो इंडिया के अंदर यूएस के एम्बेसडर हैं, इनके तरफ से बातें बोली गई कि अपने प्राइस को स्टेबलाइज करने के लिए जो है इंडिया के द्वारा रसिया से तेल खरीदा जा रहा है, इसमें हमें कोई आपत्ति नहीं है। तो ये मामला देखने को मिला। तो आखिर ये मामला क्यों देखने को मिला, तो इसके पीछे का रीज़न ये है कि कहीं ना कहीं अब यूएस के सैंक्शन कोई भी कंट्री मानने को तैयार नहीं है। अब हर देश कहीं ना कहीं अपने देश के डेवलपमेंट को लेकर के आगे बढ़ रही हैं और जो यूएस चाहता है कि हमारी जो बातें हैं वो सभी देश माने, तो ऐसा अब होने वाला नहीं है। जो भी देश अब विकासशील हैं और वो विकसित की ओर बढ़ रहे हैं धीरे धीरे, तो वो कहीं ना कहीं अब इनके यूएस के सैंक्शन को जो है कहीं मानने वाले नहीं हैं। और अगर चाइना और भारत के अगर दोनों की मित्रता हो जाए तो कहीं ना कहीं यूएस को भी इस इकोनॉमिकल अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो इकोनॉमिक बेस पे अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा आगे बढ़ सकते हैं। तो लेकिन ऐसा चाहता नहीं है यूएस, हमेशा चाहता है कि चाइना और इंडिया के बीच में, दोनों के बीच में तनी रहे ताकि इसका फ़ायदा हमें मिल सके। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।